वो खबर जो आम लोगों से जुड़ी हुई है, जिसका आम लोगों के जनजीवन पर खासा प्रभाव पड़ रहा है। तो देखिए ये खास खबर।
हेमंत सरकार को किसान विरोधी सरकार बताते हुए पलामू में आज भारतीय जनता पार्टी के तमाम विधायक और सांसद के साथ अन्य कार्यकर्ताओं ने राज्य सरकार के खिलाफ धरना दिया है। पलामू के चैनपुर के बंदुआ गांव में सांसद वीडी राम ने किसानों से वार्ता की और राज्य सरकार के गलत नीतियों का उजागर करते हुए किसानों की समस्याएं जानी। किसानों ने खासतौर पर बताया कि धान खरीद में इस बार काफी परेशानी हुई है। किसान महीनों भर इंतजार करते रहे, उन्हें मैसेज आता रहा, उनका आईडी बना रहा, लेकिन धान खरीद सही से नहीं हो पाया, जिसके कारण किसान काफी परेशान रहे।
किसान धान क्रय केंद्र पर अपना धान लेके गए, उनको सूचना दी गई, लेकिन उनका धान खरीदा नहीं गया और धान वहीं बाहर में रह गया, धान सड़ गया। उसका मुआवजा कौन देगा? राज्य सरकार को उसका मुआवजा देना चाहिए किसानों को। किसानों की तकलीफों को दूर करने के लिए जो प्रयत्न होना चाहिए, उस प्रयत्न का अभाव वो स्पष्ट परिलक्षित है।
जैसे हम लोग किसान के साथ भारी परेशानी है कि जो पैदा करता है समय पर बिक नहीं पाता है। प्रखंड में मान लीजिए हुआ कि नहीं धान ला करके दीजिए, जिनका खेत ही नहीं है उनको आईडी है, जिनके पास खेत है उनका आईडी कम का है, समय से न पैसा मिलता है। ले जाने के बाद मान लीजिए धान बिक नहीं रहा है, 10 दिन 15 दिन धान को अगोरना पड़ता है।
दूसरी तरफ किसानों ने यह भी बताया कि उन्हें बीज के लिए लगातार मैसेज आते हैं, लेकिन वो प्रखंड कार्यालय हो या फिर पैक्स कार्यालय, कहीं भी जाए तो उन्हें बीज उपलब्ध नहीं होता है, जिसके कारण उन्हें समय भी जाया होता है और उनके मेहनत पर भी पानी फिरता है। ऐसे में राज्य सरकार की नीतियों के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी का ये कदम और उनकी ये पहल किस तरह से कितनी फायदेमंद होती है, ये देखना होगा। Shravan Soni, KASHISH news, Palamu.
Corona के दूसरे लहर में जहां पूरा bihar के स्वास्थ्य महकमा त्राहिमाम कर रहा था, वहीं तीसरे लहर की तैयारी अब स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से कर लिया है। जी हाँ, हम जो तस्वीर आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, इस तस्वीर को आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं जैसे दूसरे लहर में ऑक्सीजन की किल्लत, बेड की कमी से मरीजों के मरने वालों की संख्या बढ़ती जा रही थी, लेकिन तीसरे लहर में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलने वाला है। दरअसल हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि सीवान के सदर अस्पताल में ऑक्सीजन के पूरी पाइपलाइन बिछा दी गई है, ऑक्सीजन का पर्याप्त मात्रा में उसको पूरा कर लिया गया है, रखा गया है कि ऑक्सीजन की किल्लत कहीं से ना हो। बेड की बात कर ले तो बेड भी पर्याप्त मात्रा में रख लिया गया है। एम्बुलेंस की बात करें तो अभी bihar सरकार ने लगभग 250 एम्बुलेंस खरीदने की बात भी शुरू कर दी है, कवायद उसकी शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में ये लगता है कि जो तीसरी वेव यानी कि तीसरा कोरोना का लहर जो आने वाला है, वो उसमें काफ़ी कमी आएगी और उससे स्वास्थ्य विभाग जो है काफ़ी सचेत रहेगा और अलर्ट मोड में है। अभी भी स्वास्थ्य विभाग जो है अलर्ट मोड में है और पूरी तैयारी कर ली है, कहीं से कुछ कमी नहीं होने वाली है।
इसका मुख्य फ़ायदा ये है कि बड़ा ऑक्सीजन जंबो सिलेंडर हम एक जगह कनेक्ट करते हैं और बेड के पास सारा अटैचमेंट लगा रहता है, उसमें जैक घुसा के मरीज के नाक या मास्क से हम कनेक्ट करते हैं जोड़ के। सिलेंडर लाने की नहीं दिक्कत रहती है।
माने ये माने जो ऑक्सीजन से लोग जूझ रहे थे, ये पाइप नहीं लगने से जूझने के नहीं पड़ेंगे लोग।
नहीं, ये ऑक्सीजन सप्लाई की एक बेहतर व्यवस्था है जो इमीडिएट आप कर सकते हैं। कई बार ऑक्सीजन सिलेंडर को खोलना भारी होता है, उसको लाने के लिए स्टाफ की ज़रूरत, वो समस्याएं इसमें हल होती हैं।
देखने वाली ये बात होगी कि आखिर तीसरे वेव में क्या कुछ निकल के आता है। तीसरा वेव ये कहा जा रहा है कि बच्चों पे ज़्यादा असर पड़ेगा, लेकिन बच्चों पे क्या असर पड़ेगा, क्योंकि दूसरे वेव में जैसे जो खबरें आई कि लंग्स खराब होने की, बड़े लोग 24 घंटे के अंदर ही अगर कोरोना पॉजिटिव हुए और 24 घंटे के अंदर ही लंग्स खराब हो जाता था, तो अब बच्चे पर जो तीसरी लहर की बात आ रही है तो उस तीसरे लहर में क्या कुछ सामने आता है, क्या कुछ बीमारियां आती हैं, ये देखने वाली बात होगी। और प्रशासन भी और स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से इस पर किस तरह का अमल करती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। कैमरामैन पौरुष कुमार के साथ निरंजन कुमार, KASHISH NEWS, Siwan.
Munger के सदर अस्पताल में डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से एक कैदी की मौत हो गई। परिजनों की माने तो अचानक से पेट में दर्द होने की वजह से कैदी को अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां पर डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से उसकी मौत हो गई।
तो कैदी बताया कि हमारे माने लैट्रिन नहीं उतर रहा है 3 दिन से और गैस बना हुआ है।
अच्छा। अच्छा।
तो उसी का दवा लिख करके दे रहे थे, तो रात में भी दिए, कल भी दिए।
हाँ।
हाँ, पूरे रात हम लोग भी परेशान रहे।
तो डॉक्टर लोग उसको देख रेख कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे?
नहीं कर रहे थे, मैडम लोग कर रहे थे।
हम आए कल शाम 8 बजे, वो 3 बजे यहाँ आया, हम लोग का खबर किया, हम लोग यहाँ पर ही आए।
और।
सर 7:30 बजे आ गए, बोला कि दीदी हमको कुछ ना है, गैस है, अब बाथरूम ना हो रहा, डॉक्टर के खबर दिखाए।
साथ ही साथ कार्रवाई की मांग को लेकर परिजनों ने अस्पताल के मुख्य द्वार पर धरना पर बैठे।
किसान के समर्थन में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा आज खेत खलिहान में धरना कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। खलारी कोयलांचल क्षेत्र एवं पिपरवार कोयलांचल क्षेत्र में जगह जगह पर भाजपा कार्यकर्ता एवं भाजपा के प्रतिनिधियों के द्वारा खेत खलिहान में आज धरना दिया गया है। इनका कहना है कि किसानों के साथ राज्य सरकार के द्वारा अन्याय किया जा रहा है, उनको धान क्रय का मूल्य उचित समय पर नहीं दिया जा रहा, जिसके चलते किसानों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
इस समय खलारी कोयलांचल क्षेत्र में भाजपा के प्रतिनिधियों के द्वारा धरना दिया गया है। चाहते हैं कि क्या मांग है, किन मांगों को लेकर धरना दिया गया है, क्या मुख्य मांग है?
मुख्य मांग हम लोग का यही है कि जो हेमंत सरकार की निरंकुश सरकार है, यह किसानों का जो धान को जो क्रय किया है, आज 4 महीना पूर्व किया था, आज तक उनका मूल्य नहीं मिल पाया है। आज स्थिति है कि देखिए, अब 10 दिन 15 दिन में बिहन तैयार होने वाला है, अब मानसून आ गई है, और यहाँ पर किसानों को खेती करने के लिए पैसा की स्थिति नहीं है। लिप्स में अभी तक धान नहीं आया है, धान का बिया नहीं आया है, खाद का बिया नहीं आया है, और इसमें निरंकुश सरकार अभी तक सोई हुई है। अभी वह उन पर कोई यूपीए की सरकार किसानों को जब सत्ता में आना था तो किसानों को बहुत लंबा चौड़ा प्रलोभन देकर सरकार सत्ता में आई थी, लेकिन सत्ता में आते यह किसानों को भुला गई। लेकिन भारतीय जनता पार्टी आज पूरे प्रदेश में एक दिवसीय धरना कार्यक्रम का आयोजन किया है और यह किसानों के हित में बहुत बड़ा आयोजन है। अगर हेमंत सरकार आज अगर नहीं जागे तो हम लोग पूरा घेराव करेंगे, विधानसभा घेराव करेंगे, जहां भी हो किसानों के हक अधिकार के लिए हम लोग मांग करेंगे।
लड़ाई लड़ेंगे। देखिए, इनका कहना है कि किसानों के हक अधिकार के हर लड़ाई लड़ने को तैयार हैं। पिपरवार के मंडल अध्यक्ष हैं, उनसे जानते हैं कि मुख्य मांग क्या है, किस तरीके से सरकार काम कर रही है जो किसानों को समर्थन नहीं मिल पा रहा मूल्य, इस पर भाजपा अपना विरोधी पक्ष क्या काम कर रही है।
भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार पूरे jharkhand में किसानों के हित में और किसानों के लिए हम लोग एकजुट होकर हर तरह से इनका विरोध करते आए हैं। पिछले कई बार हम लोग कार्यक्रम किए, क्रय से लेकर हर तरह का प्रोटेस्ट किए, लेकिन अब हम लोग एकजुटता से इस कार्यक्रम को रोड और लड़ाई तक विधानसभा से लेकर हर जगह हम लोग पटल पे इनका विरोध करेंगे। जिस प्रकार एक साल से छला जा रहा है और पिछले साल का बकाया अब तक नहीं दिया गया है। हम लोग की सरकार थी तो 15 दिन के अंदर खाते में पैसा चला जाता था, किसान के पसीना सूखने से पहले उसका खाता में पैसे चला जाता था। अभी कई तरह का बहाना लगाकर हम लोग के दबाव में पिछले बार कुछ दिन के लिए खोला गया और उसको गीला और कुछ समय करके आपका खाद्य आपूर्ति मंत्री उसको फिर से बंद कर दिए। इस तरह से किसान के साथ साथ किसी तरह का उनको बीज या सब्सिडी या हम लोग का आशीर्वाद योजना, आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री ने इस योजना को पूरे विश्व में सराहा गया, उसको भी बंद करने का काम निकम्मी सरकार hemant sorent जी करने का कार्य किए हैं। अब हम लोग सब मिलकर भारतीय जनता पार्टी पिपरवार और पूरे भाजपा परिवार उनको चेताने का कार्य कर रहे हैं और होश में आ जाए। किसानों के साथ विश्वासघात और युवाओं के साथ जिस प्रकार से आप छल करके सरसत्ता में आए, आपको उखाड़ के फेंकने का कार्य भारत या jharkhand की 3.5 करोड़ ये करेगी। धन्यवाद।
देखिए, इनका कि जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उन्होंने जनता के साथ भी, युवाओं के साथ भी छल किया है, उन्हें धोखा दिया है। उनका खलारी मंडल के युवा मंडल अध्यक्ष हैं, उनसे पूछते हैं कि क्या आप क्या चाहते हैं इसमें? भाजपा सरकार विरोधी पक्ष में है तो विरोधी की भूमिका किस तरीके से निभा पा रही है?
विरोधी की भूमिका देखिए, बात यहाँ पे ये है कि हम लोग किसान के हक में अगर हम लोग को विधानसभा का घेराव करना हुआ तो हम लोग वहाँ पे पहुँचेंगे। हम लोग अन्याय नहीं सहेंगे। किसान हमारे अभी बिहन का समय आ गया, बिहन का समय आ गया और यहाँ पे किसान के खाते में ना कुछ आया, ना बीज आया, ना कुछ आया है, तो इसके लिए तो हम लोग को खड़ा होना ही ना होगा। मान लीजिए विरोधी है तो ऐसा नहीं कि हम लोग बिना मतलब का ये वो कर रहे हैं। किसान को हम लोग नहीं, हम लोग हक की लड़ाई, एकदम हक की लड़ाई लड़ रहे हैं।
किसान के समर्थन में हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। देखिए, कुछ महिलाएं भी हैं जो अपने हक की लड़ाई को लेकर सामने आई हैं। इस धरना प्रदर्शन में महिलाएं भी हैं। आप बताइए कि महिलाओं को किस हद तक अधिकार मिल पाया है इस सरकार में?
इस सरकार में तो अधिकार नहीं मिल पाया है, लेकिन अभी हम लोग फिलहाल किसान के हित के लिए हम लोग यहाँ पर खड़े हुए हैं, उनको हित के लिए सोचना है। इसलिए हेमंत सरकार होश में आए, नहीं तो हम लोग उग्र आंदोलन करेंगे, जिससे आप फिर इसका अंजाम क्या होगा ये भुगतने के लिए तैयार रहिएगा।
देखिए, अभी सभी भाजपा कार्यकर्ताओं काफी आक्रोशित हैं और सभी भाजपा के समर्थक लोग राज्य सरकार के विरोध में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं और उनका कहना है कि किसानों के साथ छलावा किया गया है, जिसे भाजपा के समर्थक के द्वारा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
हेमंत सरकार होश में आओ, हेमंत सरकार होश में आओ, मुख्यमंत्री कृषि योजना लागू करो, मुख्यमंत्री कृषि योजना लागू करो।
खलारी से प्रमोद कुमार तिवारी, KASHISH NEWS.
देश भर में हो रहे चिकित्सकों पर हमले के विरोध में आईएमए सख्त हो गई है। वहीं रामदेव द्वारा मेडिकल साइंस के डॉक्टरों को और शहीदों को अपमानजनक बातें कहने पर आईएमए ने सख्त रुख अख्तियार किया है और गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। इनका कहना है कि जो पूरे देश में जहां ये डॉक्टर कोविड मरीजों को अपने जान पर खेल करके बचाते हैं और उनके परिजनों द्वारा इन पर हमला किया जाता है, डॉक्टरों पर हमला किया जाता है। इस कोविड काल में कई डॉक्टर शहीद हो चुके हैं और रामदेव ने उन डॉक्टरों को अपमानजनक बातें कही है, जिसे गिरफ्तार किया जाए और एक सख्त कानून बनाया जाए जिससे हमला करने वाले को 10 साल की सजा मिले।
किशनगंज आईएमए ब्रांच के सभी सदस्य एकत्रित हुए हैं आप लोगों से कुछ साझा करने के लिए। विगत वर्ष, पिछले वर्ष मार्च 2020 में जब कोरोना महामारी हुआ, तब सरकार की ओर से सभी एसेंशियल फ्रेटर्निटी के लिए, साथ में मेडिकल फ्रेटर्निटी के लिए भी ये करने के लिए, सहयोग करने के लिए कहा गया। उसी क्रम में हमारे सभी डॉक्टर रात दिन एक कर बिना अपनी या अपने परिवार की चिंता किए हुए संक्रमण का या मृत्यु के भय से हटकर हिपोक्रेटिस ओथ का सम्मान करते हुए रात दिन सेवा में लगे रहे।
इन्हीं मांगों को लेकर के किशनगंज आईएमए ने भी विरोध प्रदर्शन किया है। अब्दुल करीम, KASHISH NEWS, Kishanganj.
इसके साथ इस GROUND ZERO में फिलहाल इतना ही। आप बने रहे KASHISH NEWS के साथ। नमस्कार।